तेईस की परिक्रमा में आज हम बात करेंगे Madhya Pradesh की सबसे हाई प्रोफाइल सीट यानी कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के विधानसभा क्षेत्र Budhni की। जानेंगे क्या है यहाँ के बड़े मुद्दे, क्या है यहाँ विकास की स्थिति और क्या है लोगों की उम्मीदें। Budhni विधानसभा क्षेत्र के मतदाताओं की बात करें तो यहाँ मतदाताओं की कुल संख्या लगभग तीन लाख है। पिछले चुनाव की बात करें तो यहाँ पर Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण यादव को मात दी थी और एक लाख तेईस हजार के करीब वोट जहाँ सीएम शिवराज को मिले तो वहीं चौसठ हजार के करीब वोट पिछले उम्मीदवार यानी कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अरुण यादव को मिले थे। लेकिन वर्तमान आंकड़ों की बात करें तो यहाँ पर आदिवासी वोट तो हैं ही, लेकिन सबसे ज्यादा वोटों की संख्या बात करें तो वो पिछड़ा वर्ग के हैं।
पिछले विधानसभा चुनाव में सीएम शिवराज ने कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अरुण यादव को शिकस्त दी। सीएम शिवराज ने 2013 में कांग्रेस उम्मीदवार महेंद्र सिंह चौहान को करीब चौरासी हजार वोटों से हराया था। Budhni से शिवराज सिंह ने पहला चुनाव 1990 में लड़ा था। Budhni से शिवराज पांच बार चुनाव जीत चुके हैं।
एक तो Budhni में मैं मेडिकल कॉलेज बनाने वाला हूं, ताकि वो बीच में हो जाए तो होशंगाबाद के भी काम आए। मेडिकल कॉलेज मतलब बहुत बड़ी रचना होती है और कोई भी बड़ी बीमारी के लिए भोपाल जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं पर सारी व्यवस्थाएं करवा दी जाएगी। बड़ी बीमारियों की बात करूं, छोटी बाकी तो यहीं हो जाएगी। फिर एक निर्विरोध पंचायत के कौन कौन है, जरा हाथ उठाओ सरपंच। निर्विरोध पंचायत, देखो मैंने एक वचन दिया था कि निर्विरोध पंचायत में जितने भी आवासहीन होंगे सबके घर बनाए जाएंगे, तो वो सूची बनवा लें, सबको मकान जो जायज है, जिनके नहीं बने झोपड़िया में रह रहे हैं, तो वो काम भी प्रारंभ करेंगे। आज बहुत लंबी बात करने नहीं आया मैं, चाहे सड़कों का जाल हो, चाहे पीने के पानी की व्यवस्था हो, डोभी में कई तरह के काम आज, मार्ग का उन्नयन का, पुस्तकालय, स्टेडियम, पंचायत भवन, CC road, segregation, C, CSC, इन सबके कामों का हमने लोकार्पण किया है। और अनेकों काम हैं जिसमें खोआ मुरारी का सब स्टेशन खोआ मुरारी वाले हैं, बिजली की दिक्कत थी तो खुआ मुरारी में तैंतीस ग्यारह केवी का एक सब स्टेशन दो करोड़ नौ लाख पच्चीस हजार रुपए की लागत से बनाया जा रहा है ताकि बिजली की दिक्कत ना रहे। परसवाड़ा वाले साहब यहाँ नहीं आए होंगे, तैंतीस ग्यारह केवी का परसवाड़ा में भी सब स्टेशन बनेगा एक करोड़ सत्तासी लाख का। और सरदार नगर में भी बिजली की थोड़ी परेशानी थी तो तैंतीस ग्यारह केवी का सब स्टेशन बनेगा एक करोड़ पचासी लाख छः हजार का।
बुदनी विधानसभा का सबसे अगर प्रसिद्ध कोई स्थान है तो वो है माँ सलकनपुर में बिजासन माता का ये दरबार, जहाँ पे हम आपको दर्शन करा रहे हैं माँ बिजासन के, जिनके संदर्भ में ये कहा जाता है कि माँ जो है इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये सिर्फ आशीर्वाद ही प्र, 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 प्रदान नहीं करती, बल्कि इनके रूप और प्रारूप को जो है वो शक्तिपीठों में भी गिना जाता है और यहाँ पर हमेशा ही जो है एक अखंड ज्योत प्रज्वलित रहती है। अ, अगर इस विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो ये आ, माता रानी का दरबार Madhya Pradesh के मुखिया मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जो बुदनी से विधायक हैं, उनकी कुलदेवी भी मानी जाती हैं। भैरव बाबा के भी दर्शन कराते हैं और महंत जी जो हैं मुख्य रूप से जो पूजन करते हैं, हम उनसे बात करते हैं। एक तो माता रानी का जो मंदिर है, इसकी जो सबसे महत्वपूर्ण किंवदंती यहाँ को लेके क्या माना जाता है माता रानी को लेके, मान्यता क्या?
देखिए, आपने पूछा है जिज्ञासावश, जिस स्थान पर आप दर्शन कर रहे हैं ये विजयासन शक्तिपीठ के नाम से जाना जाता है। और इस स्थान के विषय में देवी भागवत पुराण में, मार्कंडेय पुराण में भी आया है, पापाप हारिणी देवी भुक्ति मुक्ति प्रदायिनी अनंताम विजयाम शुद्धाम शरण्याम शिविदाम शिवाम, विजया शब्द आया है। देवी भागवत पुराण में भी आया, जया विजया नाम की दो महापरिचारिकाएं हैं, भगवती को अनंत ब्रह्मांडों की क्षण क्षण में संदेश देती रहती हैं। इस स्थान पर जो आप देख रहे हैं बीच की मध्य प्रतिमा है, ये प्रादुर्भूत स्थल है। रक्त बीज का वध करने के पश्चात जहाँ विजय के बाद आसन पर आरूढ़ रही हो, वो विजयासन के नाम से जाना जाता है। इस स्थान पर 500 वर्षों से अखंड ज्योत प्रज्वलित जल रही है, एक घी की एक तेल की। इस स्थान पर वर्ष में चार बार पर्व होता है, एक आश्विन नवरात्रि, एक चैत्र नवरात्रि और माघ शुक्ल पक्ष और आपके एक वैशाख शुक्ल पक्ष, ये चार पर्व होते हैं। सुबह प्रातः काल साढ़े पाँच बजे प्रथम आरती, द्वितीय आरती आठ बजे, तृतीय आरती जो है वो पौने बारह बजे, तृतीय चौथ आरती शाम को साढ़े सात बजे, आठ बजे शयन आरती होकर के तत्परिणाम बंद हो जाता है, तत्पर तत् बंद हो जाता है। इस तरह इस स्थान पर भारत के हमारे Madhya Pradesh के माननीय मुख्यमंत्री शिवराज जी चौहान ने अनन्यतन कृपा करते हुए इस स्थान को विकास के लिए जो योगदान दिया है वो आप देख रहे हैं, जो कुछ विकास हुआ है उनकी महती कृपा से ही हुआ है।
तो ये जो है माँ विजासन का दरबार है, जिनका वेद पुराणों में उल्लेख है और उल्लेख के साथ में अगर हम बात करें इस स्थान पे कितनी बड़ी संख्या में श्रद्धालु आते हैं पूरे प्रदेश के।
यहाँ तीन मुख्य त्यौहार हैं। प्रथम नवरात्रि जो इसमें मनाई जाती है, सर्दी नवरात्रि, उसमें करीबन दस लाख के करीब पब्लिक आ जाती है। और फिर इसके बाद में चैत्र में की नवरात्रि में वो थोड़ी कम पब्लिक आती है और सभी श्रद्धालु अपने मनोकामनाएँ लेके आते हैं। माता सबकी मनोकामनाएँ पूर्ण करती हैं और यहाँ पे उल्टे हाथे भी लगाए जाते हैं अपनी मनोकामना के लिए। जब उनकी मन्नत पूरी हो जाती है तो माता बहनें सीधे हाथे करती हैं और एक सीधा परिक्रमा करती हैं। तुलादान होता है यहाँ पे ऐसा।
ये तमाम बड़ी परंपराएं, किंवदंतियाँ, मान्यताएं हैं और अगर माँ का आशीर्वाद मिल जाए तो इंसान किस तरह तरक्की करता है, इसका सबसे बड़ा उदाहरण माँ को कुलदेवी मानने वाले Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री और यहाँ से लगातार चुनाव जीतते आ रहे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं।
बुदनी विधानसभा क्षेत्र के चुनावी मुद्दे, सीएम के द्वारा कराए गए विकास कार्य, नर्मदा में अवैध रेत उत्खनन का मुद्दा, मेडिकल कॉलेज की सौगात, स्थानीय लोगों को स्थानीय उद्योग में रोजगार न दिए जाने का मुद्दा, सीएम राइज स्कूल की सौगात, ट्रेनों के स्टॉपेज खत्म किए जाने से नाराजगी, अवैध शराब बिक्री बड़ा मुद्दा, रेलवे अंडरब्रिज की मांग, विधायक निधि से हुए बड़े विकास कार्य।
बुदनी विधानसभा की सबसे बड़ी पहचान है तो वो है माँ नर्मदा, और माँ नर्मदा के किनारे किनारे ये पूरा विधानसभा क्षेत्र बसा है। चाहे बात करें खुद मुख्यमंत्री के गांव जैत की या फिर उस शहर की जिसके नाम से विधानसभा है बुदनी की। और इस समय हम मौजूद हैं माँ नर्मदा के इस घाट पर, बुधनी घाट पर, जो अपने आप में मशहूर है। और यहाँ देख सकते हैं एक बेहद खूबसूरत नज़ारा नज़र आता है जब रेलवे ब्रिज से ट्रेनें गुजरती है। तो इस खूबसूरत नज़ारे के साथ साथ लेकिन यहाँ पर दो सवाल ज़रूर उठते हैं, और वो सवाल है माँ नर्मदा में प्रदूषण को लेकर वो स्थिति किस तरह की है, अवैध उत्खनन को लेकर लगातार विपक्ष आरोप लगाता है। ये हम हमारे स्थानीय साथी नीलेश से जानने की कोशिश करेंगे। बार बार ये आरोप हमने सुने हैं कांग्रेस के विपक्ष के कि यहाँ प्रदूषण की स्थिति है, नाले मिल रहे हैं, अवैध उत्खनन हो रहा है, वास्तविक स्थिति क्या है?
ये बिल्कुल सही बात है, नालों की स्थिति है तो हर जगह जहाँ जहाँ भी नर्मदा मैया के घाट है सभी जगह से गांव का गंदा पानी हो या आसपास जो भी नाले गटर लगे हैं वो सभी नर्मदा नदी में मिलते हैं। यहाँ पर भी भले वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगा, लेकिन उसके बाद भी कई बार ओवरफ्लो होता है और वो सब नर्मदा जी में ही आता है, गटर का गंदा पानी।
तो ये यहाँ पर लिखा जरूर है, हम देख सकते हैं बाईं तरफ मेरे, गंदगी दूर भगाना है और Budhni को सुंदर बनाना है, लेकिन इस पहल में सभी तरफ से कमजोरियां नजर आती है, चाहे वो प्रशासन की हो या फिर आम आदमी की। और कहीं ना कहीं मां नर्मदा को यानी कि Madhya Pradesh की जीवनदायिनी को प्रदूषण से बचाने के लिए ज़रूरी है जागरूकता की और उतनी शासकीय और प्रशासनिक स्तर पर ईमानदारी की। Budhni विधानसभा क्षेत्र का औद्योगिक विकास तो हुआ है, दो बड़ी फैक्ट्रीज यहाँ पर मिली हैं, एक ट्राइडेंट और दूसरी अभिषेक। आ, यहाँ पर हम उनकी तस्वीरें भी दिखाते हैं इस औद्योगिक विकास की झलक की, लेकिन साथ में इन औद्योगिक विकास के साथ साथ कुछ परेशानियां भी बढ़ी है। इन फैक्ट्रियों से जहां मां नर्मदा में प्रदूषण हुआ है, नर्मदा नदी के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रदूषित पानी मिलाया गया, वहीं दूसरी तरफ रोजगार को लेके जो दावे थे कि यहाँ के स्थानीय लोगों को मिलेगा, उसके विपरीत कुछ जानकारियाँ नज़र आती हैं। क्या स्थिति है रोजगार को लेके? औद्योगिक औद्योगिक रूप से तो दो बड़े उद्योग यहाँ पर खोले गए।
ठीक है, दो बड़े उद्योग यहाँ पे खोले गए हैं, लेकिन लोकल के किसी भी व्यक्तियों को यहाँ कोई काम नहीं मिलता। अगर एन के एन प्रकरण मिलता भी है तो लेबर बेस का मिलता है और उनको खुद ही इतना परेशान कर दिया जाता है कि वो एक महीने, डेढ़ महीने या दो महीने में छोड़ के खुद ही चले जाते हैं। बाकी बढ़िया पोस्टों पे इधर के कोई लोग नहीं है, जो भी हैं सब बाहर से आए हुए हैं।
तो स्थानीय लोगों को यहाँ रोजगार नहीं मिलता और इसको लेके लगातार आपत्तियां नजर भी आई हैं। उम्मीद है कि इस बार जो भी शख्स चुनाव जीतेगा वो इस समस्या पर जरूर ध्यान देगा। Budhni विधानसभा क्षेत्र में ही आता है मुख्यमंत्री Madhya Pradesh के मुखिया शिवराज सिंह चौहान का गांव जैत, जहां पर हम मौजूद हैं और हम देख सकते हैं कि यहां की चौड़ी सड़कें बता रही है कि Budhni विधानसभा की ग्रामीण क्षेत्रों की तस्वीर भी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के बतौर विधायक रहने के चलते पूरी तरह बदली है। और शायद यही कारण है कि यहाँ के स्कूल, भवन, तमाम चीज़ें हम देखें, ये चारों तरफ अगर यहाँ का नज़ारा गांव जैत का देखते हैं तो एकदम बदला हुआ नज़र आता है। ये पूरा क्षेत्र है, यहाँ पर अगर हम देखें तो ये यहाँ पर छोटे-छोटे जो हैं वो बनाए गए हैं यात्री प्रतीक्षालय, शहरी क्षेत्रों की जैसे ही। दूसरी तरफ मेरे बाईं तरफ देखें तो ये पंचायत भवन है और अगर मेरे दाहिनी तरफ मैं दिखाऊं तो इस छोटे से गांव में जो है वो गर्ल्स और बॉयज़ दोनों स्कूल यहाँ पर खोले गए हैं। ये जो है Budhni का मिडिल स्कूल है, जिसको भी हम देख सकते हैं कि पूरी तरह से सुसज्जित करके बनाया गया है। इसके अलावा सिर्फ इतना ही नहीं है, अगर हम गाँव जैत की बात करें तो जैत में एक काफ़ी बड़ा रैन बसेरा भी जो है वो बनाया गया है। तो साफ तौर पे अगर हम बात करें तो खुद Madhya Pradesh के मुखिया का विधानसभा क्षेत्र और अगर उस विधानसभा क्षेत्र के गांव की बात करें तो गांव की तस्वीर भी यहाँ बदलती नजर आती है।
तेईस की परिक्रमा में आज हम बात कर रहे हैं Madhya Pradesh की सबसे हाई प्रोफाइल सीट यानी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के विधानसभा क्षेत्र Budhni की। जब Budhni की बात होगी तो Budhni के लोगों के साथ जरूर होगी और जानने की कोशिश होगी कि कितना यहाँ विकास हुआ, कितना नहीं हुआ। लोग मौजूद हैं, पक्ष विपक्ष मौजूद है और ये भी जानने की कोशिश होगी कि कितना विकास और हो सकता है। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ये जान लेते हैं, अगर हम बात करते हैं, चूंकि ये मुख्यमंत्री का विधानसभा क्षेत्र है, क्या बड़ी उपलब्धियां रही हैं यहाँ पर विकास को लेकर अगर बात करें तो?
अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने फिलहाल अभी जस्ट ही मेडिकल कॉलेज की उपलब्धि बहुत बड़ी छोटे नगर Budhni में उन्हें दिया है। इसके बाद भी एकलव्य स्कूल यहाँ बहुत बड़ा स्तर पे है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कॉलेज, आईटीआई कॉलेज है यहाँ पे, बड़े कॉलेज हैं। सभी एजुकेशन के मामले में जितना यहाँ Budhni के हिसाब से, जो पॉपुलेशन के हिसाब से Budhni में जो कुछ दिया है, शायद मेरे ख्याल से तो ऐसा कहीं नहीं होगा।
ऐसा कहीं नहीं हुआ ये दावा है, क्या आप ये मानते हैं?
देखिए, मुद्दे ये जो बात कर रहे हैं इनसे हटके बात करें तो यहाँ बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है। जहाँ पे बहुत गरीबी है, यहाँ पे स्थानीय लोगों को रोज़गार नहीं दिया जाता है। और यहाँ पे जो भी पुरानी चीज़ें थी जो कांग्रेस के समय थी, जैसे मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ आपको कि यहाँ रेलवे स्टेशन था, यहाँ बहुत सारी छः ट्रेन रुकती थी, आज के समय में एक भी ट्रेन नहीं रुक रही है। इसके बाद हमारे पास एक टीवी टावर था, कांग्रेस के ज़माने में था, वो टीवी टावर भी इनके ज़माने में उखड़ गया। एक दूरसंचार का बहुत बड़ा कार्यालय था यहाँ पर, कांग्रेस ने दिलवाया था, वो भी आज कार्यालय बंद हो गया। और सबसे बड़ी बात है, यहाँ पे एक पोस्ट ऑफिस था जिसका पिन कोड था four six six four four one, आज पोस्ट ऑफिस भी यहाँ से उखड़ के फेंका गया है।
ये छीन ली गई हैं उपलब्धियां। रोजगार की बात करते हैं, क्या वाकई में दो बड़े उद्योगों की जानकारी यहाँ पर होती है, बड़ी स्पिनिंग मिल्स हैं, उसके बाद भी रोजगार नहीं मिल रहा?
नहीं, रोजगार है, योग्यता अनुसार रोजगार मिलता है सभी को। भाई आठवीं दसवीं वालों को नीचे स्तर पर रोजगार और जो अच्छी मतलब क्वालिफिकेशन के हिसाब से बड़ा रोजगार मिलता है।
बड़ा रोजगार यहाँ के युवाओं को मिल रहा है क्या?
भाई साहब स्थानीय को तो ज़्यादा नहीं मिल रहा।
आ, क्यों नहीं मिल रहा?
क्योंकि यूपी बिहार के लोग ज़्यादा यहाँ पे नौकरी कर रहे हैं।
तो ऐसा क्यों हो रहा है, यहाँ के लोगों को रोजगार क्यों नहीं मिल रहा?
यहाँ के रोज, लोगों को रोज़गार इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पे सबसे बड़ी बात कि उदासीनता है। उदासीनता को लेके कहें कि इलिटरेसी बहुत ज़्यादा है। अभी माननीय ने कहा था कि शिक्षा के लेके अच्छी प्रोसेस है। मुख्यमंत्री के क्षेत्र में शिक्षा को लेके प्रोसेस में क्या मानेंगे? आठवीं दसवीं पढ़ा हुआ कोई शिक्षित मानेंगे? नहीं।
रेवा की नगरी, माँ रेवा की नगरी, माँ नर्मदा की नगरी है ये। आ, और अगर हम पूरे प्रदेश की जीवनदायिनी भी कहते हैं माँ नर्मदा को, उनकी क्या स्थिति है? कितना विशुद्ध शुद्ध जल यहाँ पर बह रहा है, कितना पावन है यहाँ का घाट?
माँ नर्मदा को पुण्य सलीला कहते हैं और जहाँ तक मैंने देखा है माँ नर्मदा का परिक्रमा भी करा है, जितनी दुर्गति मुझे यहाँ देखने को मिल रही है। अभी यहाँ पर चूँकि हमारे विधायक जी प्रदेश के मुखिया भी हैं, उन्होंने बहुत बड़ी योजना लाए थे, सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट। काम पूरा हो गया ऐसा उनका कहना है, लेकिन जहाँ तक मैं देख रहा हूँ कई जगह से शिकायतें आती हैं, शहर का गंदा पानी, सीवरेज का गंदा पानी माँ नर्मदा में जाकर के मिल रहा है।
पुण्य सलीला माँ नर्मदा की स्थिति को लेके ये एक बड़ी चिंताजनक स्थिति है, ये वास्तव में है और जनता की जागरूकता की कितनी ज़रूरत है?
जागरूकता जैसे आप भाई साहब ने बताया निर्माण कार्य में अब तो कुछ सुधार हो रहा है, कोई भी निर्माण कार्य होता है तो दिक्कतें तो आती है, तो उसको सुधार चल रहा है और जल्दी हम ठीक कराएंगे उसको।
सड़क, बिजली, पानी बड़े मुद्दे होते हैं, बेसिक मुद्दे होते हैं, हालांकि ये स्थितियां थोड़ी बेहतर दिखती है, क्या स्थिति है?
सड़क हमारे यहाँ Budhni काफ़ी अच्छी है, ये लोग जानते हैं इस बात को, मानते नहीं हैं बस।
जानते हैं, मानते नहीं है, क्या वाकई में सड़क, बिजली, पानी की स्थिति बहुत अच्छी है?
देखिए, 18 वर्षों से हमारे विधायक प्रदेश के मुख्यमंत्री है, यहाँ भ्रष्टाचार के अलावा कुछ नहीं हुआ है। सिर्फ ये सब कागजी बातें हैं। अगर आप देख लीजिए, आपने अभी माँ नर्मदा की बात की, माँ नर्मदा को रोजाना जेसीबी और पोकलेन से सीना छलनी किया जा रहा है, जबकि एनजीटी में साफ और स्पष्ट कहा कि माँ नर्मदा में अवैध मतलब मशीनों से उत्खनन नहीं।
कौन से क्षेत्र में हो रहा है
अरे आप तो यहीं से शुरू हो जाइए, चलिए मैं बताता हूँ आपको, अगर आप मेरे साथ चले तो।
अवैध रेत उत्खनन? ये तो बहुत गंभीर और बड़ा आरोप है।
नहीं, अवैध नहीं हो रहा है, अवैध उत्खनन नहीं हो रहा है। वो तो जिसने एक्शन हुआ नीलामी हुई है। अब वहाँ पे तो वो ठेकेदार है जो अगर 200 करोड़ डालें वो तो रेता तो निकालेगा, ये तो नहीं है कि रेत नहीं निकालेगा।
क्या कैचमेंट एरिया में या पोकलेन का उपयोग नदी के अंदर भी हो रहा है?
नहीं हो रहा है और लेबर द्वारा निकाला जाता है रेत को और लेबर से निकल रहा है। आप चले हमारे साथ, हम भी दिखा देंगे इनको भी लेबर के साथ।
ये दोनों लोग आमने सामने दावा कर रहे हैं, क्या कैचमेंट एरिया में या पोकलेन का भी उपयोग हो रहा है पानी के भीतर?
कुछ कुछ जगहों पे हो रहा है। पहले चलता था, पहले मशीनें लगा के चलाई जा रही थी, खुदाइयाँ हो रही थी, मगर अब थोड़ा सा इस एरिया में कम है। इस एरिया में साइगंज से ऊपर सभी जगह है।
सर आपकी तो काफ़ी उम्र है, आपने Budhni को कितना बदलते देखा पिछले डेढ़ दशक में?
Budhni को तो काफ़ी बदलते हुए देखा
क्या क्या हुआ और क्या नहीं हो पाया?
है। नहीं, अब ये तो अपन को उसके लिए कुछ नहीं बोलने चाहते हम।
जी आप कुछ बोलना चाहेंगे?
आप उपलब्धि इसी बात से पता लगा लीजिए कि हमारे सीएम साहब को 30 साल हो गए इस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हुए, एक दिन भी नहीं छोड़ा उनने, विधायक हों सांसद हों। और यहाँ पर हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी शीर्ष नेता भाजपा के, वो यहाँ से सांसद रह चुके हैं, शीर्ष नेता सुषमा स्वराज जी रह चुकी हैं और हमारे शिवराज जी से और 17 से 18 साल होने को आ रहा है उनको यहाँ पर मुख्यमंत्री बने हुए, है ना। सिर्फ एक नहीं बना तो छोटा सा अंडर ब्रिज नहीं बना। इसको कितना टाइम लगता है एक मुख्यमंत्री को डबल इंजन की सरकार को बनने के लिए, आप ये बताइए मेरे को।
अंडरब्रिज, अंडरब्रिज का भी एक बड़ा मुद्दा है जी, क्या बताना चाहेंगे?
अनुराग जी, इस अंडरब्रिज का माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा, यहाँ की Budhni की जनता के द्वारा मांग की गई थी, तो इसका टेंडर भी हो गया और बहुत जल्दी बनने की प्रक्रिया चालू हो गई।
कितना लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं अंडरब्रिज?
ये लगभग लगभग इनको जब से मुख्यमंत्री बने जब से मांग की जा रही है।
अरे आप लोगों को भी तो मौका मिला, तब आप लोगों ने क्यों नहीं?
नहीं, वो धीरे धीरे हमने बहुत काम किए और जो जो ट्रेन हमारे ज़माने में चलती इन्होंने तो बंद ही कर दी वो ट्रेन।
मा-, माननीय मुख्यमंत्री जी तो अभी सत्रह साल से है, कांग्रेस सत्तर साल से है रही। कोई गड्ढे में सड़क थी, सड़क में गड्ढे थे, खेत में गड्ढे थे और गांव में कोई एक आवास बीस हजार रुपए देते थे।
क्या आपको लगता है ये संतोषजनक बात हो गई कि उनने नहीं किया तो हमने नहीं किया?
नहीं, हम तो कर रहे हैं ना बहुत। इस टाइम सबसे ज़्यादा अस्सी परसेंट विकास Budhni नगर में है और माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा इतना विकास किया जा रहा है कि जनता के, आप जनता से पूछिए, यहाँ कांग्रेस नेता से मत पूछिए, कार्यकर्ता से मत, जनता से आप सवाल करिए।
जनता की बात करें तो चलिए, कुछ ऐसा लगता है कि जो होना चाहिए और जो हुआ जिस पे बहुत खुशी होती है, दोनों बातें।
जी होने को तो बहुत कुछ होना चाहिए और नहीं होने के लिए ऐसा भी नहीं कुछ भी नहीं हुआ। ये तो प्रक्रिया है, चलेगी धीरे धीरे, कोई एकदम बड़ा नहीं हो जाएगा।
ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें, ग्रामीण क्षेत्रों में किस तरह का विकास हुआ है?
ग्रामीण में तुम हो ना।
आप गांव में रहते हो, आप बता दो भाई, कौन से गांव में रहते हो, क्या स्थिति है?
वो वार्ड नंबर पंद्रह। सही है, रोड वोड बन रहे हैं और आवास के मकान बन गए।
अच्छा, खेती की भी बात कर लेते हैं, अगर कोई यहाँ पर खेती करने वाला व्यक्ति मौजूद हो आ, तो खेती को लेके क्या स्थिति है, कितना बदलाव?
नहीं नहीं, पहली चीज़ तो खेती देखो आज की कंडीशन में बहुत अच्छी करी मुख्यमंत्री ने, रेट भी बहुत अच्छे दिए सीएम साहब के क्षेत्र के हिसाब से, पूरे जल की व्यवस्था है हर जगह और ग्रामीण में खेत तक अब तो रोड मिलेगा आपको। ये मुख्यमंत्री जी ने खेत के लिए जो कहा गया है कि ग्रामीण जो मेरी खेत है मेरी अंदर है थोड़ी सी, तो अब जो मुझे उम्मीद है कि वहाँ तक पहुँचने के लिए खेत की व्यवस्था, खेत तक रोड की व्यवस्था हो जाएगी।
खेत तक रोड है जी, छोटा किसान है तो आप बता दीजिए।
देखिए, यहाँ पे ग्रामीणों में भी बिजली नहीं मिलती है और शहरी क्षेत्र में किसान इतने परेशान हैं, जो शहरी क्षेत्र में डीपी लगी हैं उनसे कमर्शियल रेट महंगी रेट में बिजली ली जा रही है, उनसे घरेलू रेट जो रेट हैं उनसे ली जा रही है और ग्रामीणों के ये अलग अलग है। किसान परेशान है कि हज़ारों रुपये, इक्कीस इक्कीस हज़ार रुपये महीने कहाँ से बिल भरे।
खाद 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 की आपूर्ति, खाद की
बारे में मैं बताता हूँ, यूरिया दो सौ साठ रुपये मिलना चाहिए, आज चार सौ से पाँच सौ रुपये मिल रहा धड़ल्ले से, और पूरा दादागिरी के साथ बेच रहा है, कोई सुनने वाला कोई देखने वाला। डीएपी पंद्रह सौ रुपये की चल रही है। किसान इतना बुरा पिस गया है यहाँ पे। मुख्यमंत्री का या पूरे मैं मुख्यमंत्री जी के गृह क्षेत्र की बात कर रहा हूँ, गृह क्षेत्र की।
क्या Budhni की बात कर रहे हैं आप?
आप तो मेरे साथ चलिए, अगर आप मुझे चार सौ यूरिया दिला दे तो आप बताना, मैं तो दम से बात, बिल्कुल आधिकारिक बात कर रहा हूँ, दावे से कह रहा हूँ। अगर आप बता दो, दिला दो कहीं से।
जी।
अनुराग जी, मैं खुद भी किसान हूँ और यहाँ Budhni आज से लगातार पंद्रह साल तक मैं Budhni सहकारिता का चेयरमैन भी रहा। यहाँ आज तक कोई एक किसान कह दे कि मुझे यूरिया की बोरी नहीं मिली। प्रत्येक यहाँ हम हर किसान को घर पहुंचा के यूरिया देते हैं। डीएपी भी घर पहुंचा के प्रत्येक सीजन के पहले 20 दिन पहले हम प्रत्येक किसान को घर पहुंचा के यूरिया देते हैं। यहाँ आप किसी भी किसान, किसी भी ग्रामीण एरिया में चले जाइए, Madhya Pradesh को लेके
उत्पादन, उत्पादन की स्थिति क्या है?
उत्पादन की स्थिति बहुत ख़राब है। बिजली पानी की बात करें, खाद की बात करें तो लगातार शॉर्टेज बनी हुई है। और जैसे हमारा, हमारे मित्र कह रहे हैं कि काफ़ी मात्रा में उपलब्ध है, तो कई जगह आंदोलन हो रहे हैं, अखबार भरे पड़े हैं, आप देखिए तो दिक्कत तो है।
देखिए Budhni से जब हम जाते हैं शाहगंज और उसके आगे जब तिराहे पे जाते हैं भोपाल, उस तरफ बीच में एक काफ़ी आदिवासी क्षेत्र है। उनने कई बार हमने देखा दो तीन चार बार बड़े आंदोलन हुए हैं, फॉरेस्ट के लोगों से कुछ हुआ। अब उनकी स्थिति क्या है, उनकी कुछ मांगे थी?
सारे लोग परेशान हैं, कोई सुधार नहीं है। लेकिन एक काम जरूर है यहाँ पर, आप पूरे पूरे विधानसभा में देखो तो शराब इतनी जम के चल रही है, लोग पूरी तरह से परेशान हैं।
दुकानें तो हटा दी गई थी यहाँ से शराब।
नहीं, सरेआम बिगड़ रहे, चल रही है और उनके ही लोग बांट रहे हैं, उनके ही लोग बांट रहे हैं पूरा।
ये दो बड़ी बातें जो है, शराब की दुकानों को यहाँ से हटाया गया था, खुद एक्शन में मुख्यमंत्री थे, इसको लेके हमने
अनुराग जी, माननीय मुख्यमंत्री ने, माननीय मुख्यमंत्री जी ने नर्मदा किनारे से पाँच किलोमीटर की दूरी पे शराब की दुकानें, पाँच किलोमीटर की दूरी पे जो भी दुकानें थी सारी यहाँ से हटा दी है और यहाँ कोई शराब का अवैध उत्खनन नहीं होता है। केवल पाँच किलोमीटर दूर कलारियाँ हैं, वहाँ शराब बिकती है, शराब वहाँ लाइसेंस होल्डर लोग बेचते हैं शराब।
लेकिन क्या Budhni शहर तो पूरा पाँच किलोमीटर के दायरे में तो पूरा Budhni शहर आ जाता होगा, इस शहर में एक भी दुकान?
नहीं, यहाँ कोई कलारी नहीं है।
शराब माफिया द्वारा घर घर या मोहल्ले मोहल्ले में उनकी गाड़ी से आकर शराब की गाड़ी छोड़ती है और इस तरह बेची जा रही है।
शराब अगर इस तरह बिक रही है तो ये तो ज़्यादा चिंताजनक बात हो गई।
नहीं, शराब बिकी नहीं सर, आप खुद देख लीजिए। अभी आप, आप पूरे शहर में जाइए, एक बाटल दारू ढूंढ लीजिए अगर मिल जाए तो। आप खुद ही जाइए, मैं कह रहा हूँ कहीं पूरे, नहीं तो हमको ला के दिलवा दो एक बाटल, हम, हम खुद ढूंढ रहे हैं शराब, यहाँ मिल जाए तो।
आप पढ़ाई करते हो, कौन से स्कूल में हो?
ओरिएंटल।
ओरिएंटल स्कूल में हो। सरकारी स्कूल में क्यों नहीं जाते?
हम ओरिएंटल स्कूल में जाते हैं।
अच्छा, सरकारी स्कूलों की, चलिए स्कूल और शिक्षा और इसके बाद में स्वास्थ्य की बात कर लेते हैं। स्कूलों की शिक्षा की, कॉलेज की क्या स्थिति है?
मैंने आपको पहले ही बताया अनुराग जी कि यहाँ सबसे पहले माननीय मुख्यमंत्री जी ने मेडिकल कॉलेज, जो कि एक बहुत छोटा सा नगर है Budhni, यहाँ आईटीआई, आईटीआई है, मेडिकल कॉलेज है और स्कूल हैं भी पर्याप्त। सीएम राइज स्कूल यहाँ माननीय मुख्यमंत्री जी ने अभी इसी साल सीएम राइज स्कूल प्रारंभ किया है, उसकी बिल्डिंग भी बन रही है। सारी व्यवस्था एजुकेशन के मामले में Budhni नगर में एकदम फर्स्ट क्लास है।
राइज हो रहा है एजुकेशन?
राइज हो तो रहा है, लेकिन लोकल के टीचर ही हैं यहाँ पर, ठीक है ना। बाहर के जो अच्छे टीचर हैं तब तो सुधार होगा उसमें, ठीक है ना। तो इससे क्या मतलब क्या?
शिक्षा की हालत अगर आपको देखनी है तो एक दिन का समय निकाल के आइए मुख्यमंत्री जी के गृह क्षेत्र में, आपको स्कूल तो मिलेंगे लेकिन टीचर नहीं मिलेंगे।
अस्पताल, अस्पताल की स्थिति?
साहब अस्पताल सुन रहे हैं अभी कि नया बन रहा है, बड़ा अस्पताल वैसे तो अभी एक एक्सरे मशीन भी नहीं मिलेगी आपको अभी फ़िलहाल में।
जी।
अठारह साल के कार्यकाल में अभी तक अस्पताल नहीं बना। अब लास्ट टाइम है, उस टाइम पे अस्पताल स्वीकृत कर देते हैं। हाँ,
अस्पताल, अस्पताल, अस्पताल कब तक बन जाएगा?
अस्पताल बहुत जल्दी बन जाएगा, 2024 में बन जाएगा।
जी।
अप्रैल में कंप्लीट हो जाएगा अस्पताल।
अभी क्या स्थिति है अस्पताल की?
मुख्यमंत्री जी ने 18 करोड़ रुपए की नई बिल्डिंग दी है, जो बिल्डिंग पुरानी थी उसको व्यवस्थित दूसरी जगह शिफ्ट की है। तो वहाँ सभी एक्सरे मशीन, सारा मेडिकल, अभी आप चलिए पूरा मेडिकल मोटरों से मेडिकल रखा है, मोटरों से। अभी इतनी व्यवस्था है कि पूरे शहर में कोई दिक्कत नहीं है।
रेफरल सेंटर है सर, रेफरल सेंटर बना हुआ है। अगर एक कांटा भी गड़ जाता है तो उसको बिना चेक किए doctor refer to district hospital Hoshangabad लिख देते हैं। ऐसे हजारों प्रकरण आपको मिलेंगे वहाँ पर।
जी।
मुख्यमंत्री जी जो हैं उनके हिसाब से बहुत अच्छी सुविधाएं होनी चाहिए, जिला लेवल की अस्पताल होना चाहिए, ट्रामा सेंटर होना चाहिए, एक्सीडेंट जोन है यहाँ पर।
कभी Budhni को भी जिला बनाने की मांग उठती है।
हाँ बिल्कुल बनेगा जिला, जब सीएम साहब जब चाहेंगे जब बन जाएगा जिला।
जी। आपको लगता है कि Budhni को जिला,
ये तो माननीय मुख्यमंत्री जी के ऊपर है, जो उनकी इच्छा होगी। जिला हमारी डिमांड है, अगर बनेगा जिला तो स्वागत है।
जिला आपको लगता है कि Budhni को जिला बनना
ये तो लालीपाप है उनके पास, कभी नसरुल्लागंज में कह देते तुम्हें जिला बना देंगे, भाभी जी कह देते बक्तरा में बना देंगे, अब उनके लड़के कह रहे शाहगंज को जिला बनाएंगे।
एक चीज़ आप एक बात बता दूं आपको, यहाँ से एक रेलवे लाइन भी निकली थी Budhni होते हुए गाड़ाबाड़ा, वो भी घोषणाओं में कहीं न कहीं बाईस हज़ार घोषणाओं में खो गई।
एक बड़ा हाईवे यहाँ से निकला है, अब फोर लेन हो गया है, उसके बाद में स्थितियाँ कितनी बदली हैं?
कोई स्थिति नहीं बदली है। वहाँ पर टोल टैक्स इतना महंगा है कि सारा के सारा ट्रैफिक आप सड़क पे देखिए वो Budhni होकर ही जा रहा है।
जी।
बाईपास निकला है यहाँ से शहर के विकास के लिए, और भी दूसरे और दो दो बाईपास अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने, माननीय प्रधानमंत्री जी ने यहाँ से 308 करोड़ रुपए का Budhni से संदलपुर तक जो अभी काम प्रारंभ होने वाला है, ये 308 करोड़ का इतना बड़ा प्रोजेक्ट दिया है जिसमें दोनों साइड औद्योगिकरण किया जाएगा। माननीय मुख्यमंत्री जी के यहाँ विकास के अपार संभावना है।
विकास की अपार संभावना है और सही बात तो यह है कि जब खुद विधानसभा क्षेत्र का मुखिया मुख्यमंत्री होता है तो उम्मीदें भी बहुत ज़्यादा होती है, थोड़ी ज़्यादा नहीं बहुत ज़्यादा होती है। Budhni विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो ये क्षेत्र Budhni के ढाबों के लिए भी प्रसिद्ध है और यहाँ पर पिछले तीन दशकों से भाजपा ही जश्न मनाती नजर आ रही है। देखना होगा 2023 के विधानसभा चुनाव में क्या ये परिपाटी बदलती है या नहीं। 23 की परिक्रमा में फिलहाल Budhni से इतना ही। नए विधानसभा क्षेत्र के साथ करेंगे नए मुद्दों पर बात अगले एपिसोड में। तब तक के लिए दीजिए मुझे आज्ञा। नमस्कार।